नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, जैसे कि आप जानते ही हैं कि इस साल 1 जुलाई 2022 को भारत ने अपने पहले स्टेल्थ हथियार यानी कि ओरा स्टेल्थ ड्रोन का जो पहला मॉडल है, जिसे हम स्विफ्ट के नाम से जानते हैं, उसकी पहली टेस्ट फ्लाइट अंजाम दी थी, यानी कि हमने पहली बार उड़ाकर उसे टेस्ट किया था। और स्क्रीन पर आप इसकी वीडियो भी देख सकते हैं। हालांकि ये बात आप भी जानते ही हैं कि जिस समय डीआरडीओ ने इन टेस्ट की वीडियो जारी करी थी तो दुनिया भर में ओरा को लेकर खूब हाइप बन गई थी। इंटरनेशनल मीडिया ने इस पर खूब आर्टिकल लिखे थे, खूब डिस्कशन किए गए थे और उस समय ऐसा लग रहा था कि आने वाले कुछ ही समय के अंदर भारत ओरा का निर्माण कार्य शुरू करके जल्द से जल्द इसे बनाकर सेना में शामिल भी कर लेगा। लेकिन हैरानी की बात यह है कि इसका पहला टेस्ट होने के बावजूद पिछले पांच महीनों से इस पर कोई बड़ी खबर सामने नहीं आई और ये भारत के लिए एक बहुत ही चिंताजनक बात थी। इसका कारण यह है कि पिछले तीन चार सालों में दुनिया भर में जितने भी युद्ध हुए हैं, जितने भी कॉन्फ्लिक्ट हुए हैं, उन सभी में ड्रोन ने निर्णायक भूमिका अदा करी है। बिना ड्रोन के आज की तारीख में युद्ध जीतना तो छोड़िए, लड़ना भी एक बहुत दूर की बात लगती है। और इसीलिए आप देखोगे कि दुनिया के जितने भी ताकतवर देश हैं, सब के सब एडवांस ड्रोन बनाने में लगे हुए हैं। यहाँ तक कि तुर्की जैसे जो छोटे देश भी हैं, वो भी ड्रोन के मामले में एक बड़ी ताकत बनकर उभरे हैं। और आपको बता दूं कि आज की तारीख में ड्रोन मार्केट की हालत ये है, स्क्रीन पर आप देखिए, फाइनेंशियल टाइम्स ने अपनी रिपोर्ट में ये बताया है कि ड्रोन मार्केट 2025-26 तक, यानी कि आने वाले तीन से लेकर चार सालों में 30 बिलियन डॉलर से भी ज्यादा बड़ा हो जाएगा। इससे आप समझ सकते हैं कि आज की तारीख में ड्रोन ना सिर्फ युद्ध जीतने की चाबी है, बल्कि कमाई का भी एक बड़ा जरिया बन चुके हैं दुनिया के तमाम देशों के लिए। लेकिन मेन सवाल यह है कि इन सभी में भारत कहाँ खड़ा है। तो आपको चाहे बात अच्छी लगे या बुरी लगे, ये बात आपको माननी पड़ेगी कि भारत ड्रोन एडवांसमेंट के मामले में बहुत ज्यादा पीछे है। मैं छोटे स्वार्म ड्रोन या फिर कामिकाजे ड्रोन की बात नहीं कर रहा हूं, वो अलग हैं। बात हो रही है यहाँ पर बड़े ड्रोन की, जो स्टेल्थ होते हैं, जो मिसाइलें बरसाते हैं। उस मामले में भारत बहुत पीछे है। हालांकि भारत ने कोशिश करी, हमने रुस्तम वन बनाने की कोशिश करी, फेल हो गया। रुस्तम टू बनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन बार बार उसके जितने भी टेस्ट हुए हैं वो फेल कर रहे हैं। रुस्तम टू बार बार क्रैश कर रहा है और इसी का नतीजा ये है कि भारत आज की तारीख में ड्रोन के मामले में पूरी तरीके से दूसरे देशों पर निर्भर है। उदाहरण के लिए हमारे पास जो मिड साइज के ड्रोन हैं वो हमने इसराइल से खरीदे हुए हैं हेरोन टीपी के नाम से, लेकिन हेरोन टीपी से हमारा काम नहीं चल रहा था, हमें अल्ट्रा एडवांस ड्रोन चाहिए थे और इसीलिए भारत ने किराए पर अमेरिका से प्रीडेटर ड्रोन लिए हैं और भविष्य में और भी लेने जा रहे हैं। और इससे आप समझ सकते हैं कि भारत के ड्रोन बेड़े की आज की तारीख में क्या हालत है। लेकिन आपको बता दूं कि अच्छी बात यह है कि भारत एक झटके में ये सारी कमी दूर कर सकता है ओरा के ज़रिए, क्योंकि ओरा इन सभी ड्रोन से कहीं ज़्यादा एडवांस है। वो दुश्मन पर मिसाइलें भी बरसा सकता है, दुश्मन की जासूसी भी कर सकता है और सबसे मेन बात, छोटा होने के साथ साथ ये अल्ट्रा स्टेल्थ भी है, यानी कि ये दुश्मन देश की राजधानी के ऊपर से होकर वहाँ पर स्ट्राइक करके, वहाँ पर मिसाइलें बरसाकर वापस भी आ जाएगा, उस देश को पता भी नहीं चलेगा। इस लेवल का ये स्टेल्थ होने जा रहा है। लेकिन ओरा के मॉडल स्विफ्ट की टेस्टिंग के बाद से इस पर कोई अपडेट नहीं आई थी, लेकिन चिंता मत कीजिए, आज इस पर एक बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। दरअसल खबर यह है कि ओरा को लेकर ज्यादातर टेक्नोलॉजी तैयार कर ली गई है और इसीलिए इसका निर्माण कार्य भी फुल फ्लो में जारी है। लेकिन इंपॉर्टेंट ब्रेक थ्रू ये है कि आने वाले कुछ ही समय के अंदर इसकी जो Fabrication है वो स्टार्ट कर दी जाएगी और उम्मीद ये जताई जा रही है कि आने वाले दो सालों के अंदर, यानी कि या तो 2024 के एंड में या फिर 2025 के बिल्कुल शुरुआत में पहला Aura stealth UCAV roll out कर दिया जाएगा। इतना ही नहीं, एक खबर यह भी निकलकर सामने आई है कि ओरा तो भारत खुद के लिए तैयार कर रहा है, ओरा को भारत एक्सपोर्ट थोड़े ही ना करेगा, क्योंकि ओरा में हम अपनी सबसे बेहतरीन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे और अगर हम इसे किसी को एक्सपोर्ट करेंगे तो हमारी टेक्नोलॉजी कॉम्प्रोमाइज हो सकती है। दूसरी बड़ी बात, ओरा को चलिए हम एक्सपोर्ट करने भी लग जाएँ तो कुछ ही देशों के पास इतने पैसे हैं जो स्टेल्थ ड्रोन को खरीद सके, क्योंकि जो स्टेल्थ टेक्नोलॉजी होती है उसे खरीदना भी महँगा होता है और मेंटेन करके रखना भी महँगा होता है, इसलिए इसके ज्यादा ग्राहक नहीं मिलेंगे। भारत इसे खुद ही इस्तेमाल करेगा, लेकिन भारत को एक्सपोर्ट भी तो करना है, इसीलिए भारत को कई देशों से ऑफर आए हैं कि भारत उनके साथ मिलकर कोलैबोरेशन में एक नॉन स्टेल्थ ड्रोन तैयार कर सकता है। हाल ही में जापान ने हमें ऑफर दिया है, अमेरिका, यूरोप से भी हमें ऑफर आए हैं और भारत इनमें से ही किसी एक के साथ मिलकर नॉन स्टेल्थ ड्रोन तैयार कर सकता है। हालाँकि आप कहोगे कि भारत खुद ही क्यों नहीं बना लेता, तो देखिए बना तो लेगा, लेकिन बहुत ही लंबा वक्त लग जाएगा। कोलैबोरेशन से होगा ये कि हमें बहुत सारी एडवांस टेक्नोलॉजी बनी बनाई मिल जाएगी और इसीलिए बहुत ही कम समय में हम एक नॉन स्टेल्थ ड्रोन तैयार कर लेंगे। हालाँकि भारत के जो स्टेल्थ और नॉन स्टेल्थ दोनों ड्रोन प्रोग्राम हैं, मैं इन पर बारीकी से निगाह बनाए हुए हूं। जैसे ही कोई बड़ी खबर आएगी मैं तुरंत आपको सूचित कर दूँगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.